सूपर हीडो का मूवी फंटास्टिक फोर जिसमें फोर केरेक्टर्स में से एक हिमन टॉर्च जिसके पास आग की पावर से और चाहे तो आपने पूरे बोडी में आग लगा लेगा तो हिमन टॉर्च को एडिट करा हूँ केपकाट में मागर अपने स्टाइल में सबसे हार्ड थिंग है एग वीडियो को पारफेक्टली सूट करना आच्छे से देखो वीडियो को ऐसे सूट करना है मुझे फाइनल सोट के लिए एक्स्ट्रा बहुत बार रेकोडिंग करने पड़ें सायद तुम्हें भी एक्स्ट्रा रेकोडिंग करना पड़ेगा तो लास्ट बात अच्छे सूट से ही अच्छे डिटिंग बनते है फास्ट, VPN और डाटा को ओन करके ही CapCut Apps को ओपेन करो फास्ट स्टेप्स, CapCut ओपेन करने के बाद New Project पे क्लिक करके अपने Final Sort को ढूंड के Import करो किपकट में Second Step फास्ट काम वीडियो के ऐसे कही पे Slow और कही पे Speed करना है इसके लिए Speed के अंदर Carb से कही पे Slow और कही पे Speed होगा वीडियो के जिस जगा को Speed या Slow करना चाहते हो वहाँ एक Point Add करो और उपर के Side करोगा तो Fast और नीचे के Side करोगा तो Slow होगा जिसके पास मेरी तरह Lower Device है वह स्क्रीट को एकजस्ट करके वीडियो को सब कर लेना क्योंकि एक साथ ज्यादा Editing नहीं कर पाएगा सेब वीडियो को फिर से Add करो के अपकाट में Third Step में Background को ब्लार करेंगे इसके लिए Man वीडियो को Fast Copy करना है कोफी करने के बाद अभरलेपे क्लिक करो और वीडियो लेयर में कनवाट हो जाएगा लास्ट की केप काट के एक्स्ट्र पाट को दिट कर दना नेक्स्ट लेयर को टाच करके काटाउट में Remove Background कर दो इस बोड़ी को छोड़के पूरो Background रिमूव हो जाएगा फिर पूरा बेक करके एफेक्ट वीडियो एफेक्ट और लेंड्स के अंदर ब्लार करो ब्लार के उपसिटी को थोड़ा कम कर देना ब्लार तो हो गया आप बेक करके में वीडियो को एड़जस्ट में ब्राइडनेस, कॉंट्रास्ट और सैट्रूशन को थोड़ा कम कर देना स्टेप फोर हर बार की तरह ओभरले से इस फायर एफेक्ट को एड़ कर लो नेक्स्ट स्प्लाइस से फिल्टर कर देना इससे ब्लेक हट जाएगा नेक्स्ट आग को हाथ के निचे करने के लिए सिंप्ली लियार में जाके वान कर दो फिर हाथ के साथ आग को मूब करने के लिए फ्रेम एड़ करना है हास्ट की के ओपेसिटी को जिरो कर देन हाथ की पोजिसन के साथ आग को थोड़ा थोड़ा मूब करो और एक प्रेम एड़ करते रहो और लास्ट की में भी ओपेसिटी कम कर देना स्टेफ आइव थोड़ा रियलिस्टिक फिल देने के लिए ये फोटो को एड़ करना है और सेम आग की तरह फिर से फिल्टर से बलेक को हटाओ सेम आग की तरह ही एक एक की फ्रेम एड़ करते रहो और लास्ट की में ओपेसिटी को जिरो कर देना सेकंड फायर एफक्ट को एड़ करो एड़ बलेक को हटाओ फिर साइज को हाथ की हिसाब से बड़ा कर लेना देन ये पाट को हटाने के लिए मार्क्सिंग करेंगे हाथ की मोव्मेंट के साथ मैच करने के लिए की फ्रेम एड़ करो की फ्रेम में टाइम देना और और आच्छे से हाथ के साथ फायर को मैच कर लेना नहीं तो बहुत गंदा लगेगा और एक बात जहां पर आग को खतम करना चाहती हो वहाँ लास्ट की एड़ करो और आपसिटी को कम कर देना सेवें स्टेप एड़ ओवरले से लास्ट एफेक्ट को एड़ करो और स्प्लाइस से फिल्टर कर लो और एफेक्ट को ठीक जगर पे फिट कर देना